समस्याओं का हल नहीं होने से नाराज सिंद खेडा में मतदान का बहिशकार कर दिया है दोपर 12 बचे तक पॉलिंग बूत पर सन्नाटा पसरा रहा मान थाता विधान सभा छेतर के अंतरगर शापली खुर्द ग्राम पंचायत के ग्राम सिंद खेडा में मतदान का बहिशकार जारी है एक भी ग्रामिन मतदाता ग्राम सिंद खेडा में बने पॉलिंग बूत पर वोट डालने नहीं पहुँचा है ग्रामिनों की नाराजगी इस बात को लेकर है कि सिंद खेडा में विकास कारिये नहीं कराए गए है समस्याओं का अमबार है लेकिन कोई सुनने वाला नहीं है ग्रामिनों ने बताए कि समुचे ग्राम में एक भी सड़क सिमेंट कॉंक्रिट की नहीं बनी है पेयजल की समस्या का निराकरण नहीं किया जा रहा है दो भागों में बटे गाउं के बीच में बसने वाले नाले पर रप्टा नहीं बनाया जा रहा है पीएम आवास का लाब भी ग्रामिनों के गरीबों को नहीं मिल रहा है इसके अलावा अन्य कई छोटी समस्या है जिनका निराकरण नहीं हो रहा है इससे ग्रामिन मतदाता नाराजे गाउं में बने एक मात्र मतदान केंजर पर मतदान दल और सुरक्षा कर्मी तेना थे ग्रामिन महिलाओं ने वीरोध स्वरुप नारेबाजी की है ग्राम के जगरिश राव ने बताया कि जन्पत पंचयद हरसूत के सीईओ प्रमेन यून ने जरूर आये था लेकिन उनकी बात को मानने से ग्रामिनों ने इनकार कर धिया है इस ग्राम में 111 महिला पूरुश मतदाता है सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब तरें और पास में लगे बेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भी न भुलें